हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आपका जो कल के दिन पेपर हुआ था उसका प्रॉपर एनालिसिस करेंगे। तो दोस्तों, आपके जो कल क्वेश्चन पूछे गए थे तो उन क्वेश्चंस का तथा साथ ही आपके और कैसे क्वेश्चन उससे रिलेटेड पूछे जा सकते हैं उन क्वेश्चंस का भी प्रॉपर एनालिसिस करेंगे और आपको एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस जो आपके आने वाली शिफ्ट में पूछे जाएंगे तो उनका भी मैं आपको प्रॉपर सॉल्यूशन बताऊंगी। तो दोस्तों, आपका कल के दिन जो क्वेश्चन पूछा गया था वह है, किसी पुस्तक के गोलकोंडा किले का मानचित्र दिया गया है। इस मानचित्र की तली में पैमाना दिया गया है जिस पर लिखा है एक centimetre is equal to one hundred ten metre. मानचित्र पर इब्राहिम बुर्ज और मासा बुर्ज के बीच की मापी गई दूरी तेरह दशमलव तीन सेंटीमीटर है। इन दोनों बुर्जों के बीच की वास्तविक दूरी है लगभग। तो दोस्तों, सिंपल सा है, आपको thirteen point three into one hundred ten करना है, आपका आ जाएगा, जो भी आपकी वैल्यू आ जाएगी वही आपका करेक्ट हो जाएगा। तो जब आप मल्टीप्लाई करोगे आपका आएगा वन फोर सिक्स थ्री मीटर और आप इसको किलोमीटर में कन्वर्ट करोगे तो आपका हो जाएगा वन पॉइंट फोर सिक्स थ्री। तो ये नियर वैल्यू हो जाएगी आपके वन पॉइंट फाइव की। तो आपका ऑप्शन दूसरा यानी आपका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, ऑप्शन ए। दोस्तों, ये आपके ऑप्शंस आपके सीबीएसई बेस्ड पैटर्न पे हैं, जैसे आपके न्यू पैटर्न पे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, यदि आप अहमदाबाद यानी गुजरात में हैं और भारत के मानचित्र पर अहमदाबाद और दिल्ली के बीच कोई सरल रेखा खींचते हैं तब अहमदाबाद से दिल्ली की दिशा होगी। तो दोस्तों, आप मैप देखिएगा, आपकी डायरेक्शन आएगी उत्तर पूर्व। तो आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? आपका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, यानी आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आपका अगला क्वेश्चन और कैसे पूछा जा सकता है, हमारे देश की राजधानी की स्थिति के सापेक्ष हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला और मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल क्रमशः स्थित हैं। तो आपको डायरेक्शन बताना है कौन सा आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों, ये आपके पीवाईक्यू से ही क्वेश्चन मैंने निकाले हुए हैं कि और कैसे कैसे ctet exam में क्वेश्चन पूछे गए हैं। जैसे कभी पटना की दिशा पूछ ली, तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन थे जिसमें से मैंने आपका ये एक निकाला हुआ है। तो आपका इसका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, उत्तर और दक्षिण में। आपका कल के दिन क्वेश्चन पूछा गया था जो कि नया क्वेश्चन भी था, भरली वंगी फूड ये कहाँ का है? तो ये फूड जो है आपका ये महाराष्ट्र का है। तो आपका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा कि ये महाराष्ट्र का फूड है। आपका अगला क्वेश्चन और कैसे कैसे पूछे जाएंगे आपके आने वाली शिफ्ट में, वर्ली चित्रकला किस राज्य की है? तो दोस्तों ये भी आपके महाराष्ट्र की है। तो देखिए आपका ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा, डी किधर लिखा है, तो आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। और ये क्वेश्चन किस तरीके से पूछ सकते हैं, वर्ली जनजाति वर्ली कला के लिए सुप्रसिद्ध है जो कि डैश बनती है। तो दोस्तों ये जो आपकी चित्रकला है इसका ऑप्शन आपका तीसरा सही हो जाएगा, गाय के गोबर और मिट्टी से। और दोस्तों ये क्वेश्चन कैसे पूछ सकते हैं, वर्ली जनजाति किस राज्य की है? तो ये भी आपका ऑप्शन महाराष्ट्र ही सही होगा, तो आपका ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। कल क्वेश्चन पूछा गया था मधुबनी से रिलेटेड। तो दोस्तों आपके मधुबनी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो किस किस तरीके से पूछ सकते हैं, जैसे मैंने आपको दिए हैं। मधुबनी पेंटिंग किस राज्य की है? तो आपका ऑप्शन बिहार सही हो जाएगा, यानी ऑप्शन पहला। अगर पूछ लेते हैं मधुबनी डैश राज्य के एक गांव के नाम का एक पारंपरिक कला रूप है, तो इसमें भी आपका ऑप्शन बिहार वाला ही सही हो जाएगा। तो देखिए आपका ये कहाँ दिया है, ऑप्शन तीसरा, तो आपका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। और पेंटिंग से कौन से क्वेश्चन पूछ सकते हैं, पट्टचित्र की कला पारंपरिक पेंटिंग हस्तशिल्प है। दोस्तों ये आपका उनतीस दिसंबर की शिफ्ट में पूछा भी गया है क्वेश्चन और आने वाली शिफ्ट में भी पूछा जाएगा, बिकॉज क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं। तो दोस्तों आपका इसका ऑप्शन उड़ीसा सही हो जाएगा, ये उड़ीसा की पेंटिंग है। और मैंने आपको एक्स्ट्रा फैक्ट में बहुत सारी पेंटिंग आपकी बता दी है ऑलरेडी, तो आप उनतीस और अट्ठाईस दिसंबर के जो मैंने क्वेश्चंस कराए हैं उनको ज़रूर देख लीजिएगा। और मैंने अभी आपको वर्ली पेंटिंग भी बताई, तो वो आपकी महाराष्ट्र की है। और दोस्तों आपको क्वेश्चन पूछा गया था सिर पर मुकुट और पूंछ पर सिक्के, तो ऐसा कौन सा पक्षी है? ये विशेषताएं आपके मोर की होती है। तो आपका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, आप बताइए। तो आपका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, यानी आपका ऑप्शन सी इज करेक्ट. आपके दोस्तों डांस फॉर्म से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो आप डांस फॉर्म भी लर्न कर लीजिएगा, मैंने कुछ यहाँ पर आपको टाइप करके भी दे दिए हैं। कालबेलिया प्रसिद्ध लोक नृत्य किस राज्य की जनजातियों से संबंधित है? तो दोस्तों ये आपका राजस्थानी जनजाति से संबंधित है। तो देखिए आपका ऑप्शन, इसमें आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। आने वाली शिफ्ट में दोस्तों पूछा जा सकता है छऊ नृत्य किस राज्य के आम लोगों का लोक नृत्य है? तो दोस्तों आप बताइए ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा? यस दोस्तों, तो इसमें आपका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, छत्तीसगढ़ राज्य के आम लोगों का लोक नृत्य है।
तो दोस्तों मैंने ये कुछ डांस फॉर्म दिए हैं, जैसे कालबेलिया राजस्थान, चेराव मिजोरम, बिहू आसाम, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, घूमर राजस्थान, कथक उत्तर प्रदेश, कथकली केरला। दोस्तों ये आने वाली शिफ्ट में ज़रूर से ज़रूर पूछे जाएंगे और शायद कोई बोल भी रहा था कि आपका ये उत्तर प्रदेश वाला पूछा भी गया है। तो दोस्तों जो एग्ज़ाम हॉल में देने गया होगा उसको ही पता होगा कि कौन सा क्वेश्चन पूछा गया है, बिकॉज मैक्सिमम लोगों ने राजस्थान का नृत्य बताया था कि राजस्थान का कोई नृत्य पूछा गया है, इसलिए मैंने क्वेश्चन आपका राजस्थान से पुटअप किया है। दोस्तों ये आने वाली शिफ्ट के लिए very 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 important questions हैं ये आपके डांस फॉर्म, तो ज़रूर ज़रूर इन्हें याद कर लीजिएगा। दोस्तों आने वाली शिफ्ट में ये क्वेश्चन भी आपके नेशनल पार्क से भी कुछ क्वेश्चन प्रीवियस शिफ्ट में पूछे गए हैं, तो मैं आपको एक्स्ट्रा फैक्ट के लिए क्वेश्चन नोट करके ले आई हूँ आपके लिए, तो आप इन्हें ज़रूर याद कर लीजिएगा। घना नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों जो ये घना नेशनल पार्क है ये आपका राजस्थान में स्थित है। तो दोस्तों आने वाली शिफ्ट में ज़रूर पूछा जाएगा, बिकॉज आपका 29 या 28 दिसंबर को जो पेपर हुआ था उसमें आपके मैच द फॉलोइंग करके प्लेसेस और स्टेट्स पूछे भी गए थे, तो उसी लिए मैंने आपको ये क्वेश्चन आपको एक्स्ट्रा फैक्ट में बता रही हूँ। जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो आपका ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, उत्तराखंड। और दोस्तों आपका कल क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन से राज्यों का समूह अरब सागर के तट पर स्थित है? तो दोस्तों आपको समूह बताना था, तो आपका केरल, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, ये समूह अरब सागर के तट पर स्थित है। तो बताइए दोस्तों आपका ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा? यस दोस्तों आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। आपका अगला क्वेश्चन और किस तरह पूछ सकते हैं, निम्नलिखित में से तीन राज्यों के समूह को चुनिए जिनके समुद्र तट बंगाल की खाड़ी पर हैं। तो दोस्तों आप बताइए कौन सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा? तो दोस्तों इसमें आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, उड़ीसा। और दोस्तों आपके ये क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाते हैं और ये आपके हर शिफ्ट में एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। गुजरात के निकटवर्ती राज्य कौन से हैं? तो दोस्तों आप बताइए कौन सा ग्रुप सही हो जाएगा? तो दोस्तों आपका यस दोस्तों आपका ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान। अगला क्वेश्चन, तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य हैं। तो दोस्तों ये आपके ऑप्शंस दिए गए हैं, आप जल्दी से बताइए कि कौन सा ग्रुप आपका करेक्ट हो जाएगा।
यस दोस्तों, आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, आंध्र प्रदेश, केरल और कर्नाटक। आपका अगला क्वेश्चन और किस तरीके से पूछ सकते हैं, जैसे पहचानिए कि निम्नलिखित राज्यों में से किसके एक तरफ समुद्र है। तो दोस्तों आप प्रायद्वीपीय भारत जो हमारा पेनिनसुलर इंडिया है उसका आप मैप देखोगे तो यस दोस्तों आपका ऑप्शन इसमें दूसरा सही हो जाएगा, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा। जो हमारा ये प्रायद्वीपीय भारत है ये सभी राज्य इसमें शामिल हो जाएंगे। तो यही आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा। और एक्स्ट्रा फैक्ट में मैं आपको बता देती हूँ, जैसे पूछ लिया जाएगा बंगाल की खाड़ी के तट के साथ भारतीय राज्य या केंद्र शासित प्रदेश, तो आपके कौन-कौन से लगते हैं? पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, पुडुचेरी, अंडमान व निकोबार। तो दोस्तों आप जरूर से जरूर ये एक्स्ट्रा फैक्ट लर्न कर लीजिए। जैसे पूछ सकते हैं अरब सागर के तट के साथ भारतीय राज्य या केंद्र शासित प्रदेश। मैंने दोस्तों सारे ही आपके लिख दिए हैं एक्स्ट्रा फैक्ट में, तो आप इन सबको जरूर से जरूर लर्न कर लीजिएगा। गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, दमन और दीव, कर्नाटक, केरल, लक्षद्वीप और दादर नागर हवेली। और दोस्तों आपका क्वेश्चन पूछा गया था हाथियों के बारे में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। आपके कथन दिए गए थे, एक झुंड में 20 से 25 हथनियां और बच्चे होते हैं। हाथी 4 से 5 वर्ष की आयु तक ही इस झुंड में रहते हैं। एक बड़ा हाथी एक दिन में 100 किलोग्राम से अधिक पत्ते और झाड़ियां खा लेता है। तो दोस्तों इसमें जो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा वो आपके ऑप्शन सी और डी करेक्ट होंगे, तो इसलिए आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। दोस्तों ये मैंने हाथी की विशेषताएं लिख दी हैं। दोस्तों आपके हाथी की विशेषताओं से बहुत सारे क्वेश्चन बन जाते हैं कि जैसे एक 3 महीने का बच्चा करीब इतना होता है, ऐसे भी आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो उसका वजन आपका 200 केजी यानी 2 क्विंटल होता है। दोस्तों ये सारी विशेषताएं हैं। हाथी पृथ्वी पर मौजूद सबसे बड़ा स्तनपायी है। झुंड मातृ सत्ता का पालन करता यानी सबसे बड़ी मादा हाथी झुंड की मुखिया बन जाती है। एक झुंड में 10 से 12 मादा हाथी होते हैं। तो दोस्तों ये बहुत सारी विशेषताएं हैं। और दोस्तों आपके प्रीवियस शिफ्ट में ये क्वेश्चन पूछे भी गए हैं, जैसे ये 3 महीने के हाथी का वजन 200 किलो होता है यानी 2 क्विंटल। आराम 2 से 3 घंटे ही सोते हैं। तो दोस्तों ये सारी विशेषताएं आप याद कर लीजिएगा। आपका दोस्तों कल क्वेश्चन पूछा गया था माउंट एवरेस्ट की चोटी की ऊंचाई है, तो दोस्तों ये आपकी 8848 मीटर है और पॉइंट दशमलव में भी कुछ वैल्यू है, यानी आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा दूसरा। बट ये एग्जैक्ट वैल्यू आपकी आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस दशमलव आठ छः मीटर है। दोस्तों, कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट। बछेंद्री पाल एक भारतीय पर्वतारोही हैं जो उन्नीस सौ चौरासी में माउंट एवरेस्ट की चोटी पर पहुँचने वाली पहली भारतीय महिला बनी। तो दोस्तों, आपकी ये क्वेश्चन और किस तरीके से पूछे जा सकते हैं, जैसे माउंट एवरेस्ट के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और आपको सही कथन बताना है। यह हमारे देश का भाग है। इसकी चोटी की ऊंचाई आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस दशमलव आठ छः मीटर है। बछेंद्री पाल इस पर्वत की चोटी पर कदम रखने वाली भारत की पहली महिला बन गई। इस पर्वत की चोटी पर हमारे देश का राष्ट्रीय ध्वज सर्वप्रथम 23 मई उन्नीस सौ चौरानवे की दोपहर को फहराया गया था और आपको इसमें सही विकल्प बताना है। तो आपका इसको ऑप्शन जो सही हो जाएगा वह हो जाएगा दूसरा, बी और सी कथन आपके सही हैं। दोस्तों, ये विशेषताएं भी आपके पूछ ली जाती हैं, इसलिए आप ज़रूर ये फैक्ट लर्न कर लीजिएगा। और ये क्वेश्चन किस तरीके से पूछा गया है आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में, तो वो भी आप देख लीजिए। थीम यात्रा में बछेंद्री पाल के पर्वतारोहण के अनुभवों के वर्णन को सम्मिलित किया गया है। इन्हें सम्मिलित करने के क्या कारण हो सकते हैं? यह अध्याय लिंग रूढ़िवादिता के प्रति चुनौती है। यह अध्याय पर्वतों की ऊंची चोटियों को मापने यानी पहुंचने में आई चुनौतियों का वर्णन करता है। यह अध्याय यह अध्याय सामूहिक कार्य के महत्व की व्याख्या करता है। यह अध्याय एक अनुकरणीय आदर्श को प्रस्तुत करता है। तो आपको बताना है आपका ऑप्शन कौन सा सही है इसमें। तो आपका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, ए बी सी डी, यानी आपके जो सभी आपके कथन दिए गए हैं वो सभी आपके सही हैं। आपका और इस तरीके से क्वेश्चन कौन-कौन से पूछे जा सकते हैं, जैसे कल्पना चावला एक भारतीय मूल की अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री का निधन अंतरिक्ष यान में किस वर्ष में हुआ था? तो दोस्तों आपका इसका ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा 2003 में। दोस्तों आपका क्वेश्चन एक ये भी पूछा जा सकता है कर्णम मल्लेश्वरी से। दोस्तों ये आपकी वेट लिफ्टर हैं, तो आप ये भी एक्स्ट्रा फैक्ट में लर्न कर लीजिए कर्णम मल्लेश्वरी का। ठीक है दोस्तों, आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था मिजोरम की आधिकारिक भाषा क्या है? तो दोस्तों मिजोरम की आधिकारिक भाषा आपकी मीसो लैंग्वेज है, मिजो। तो आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। दोस्तों ये आपके न्यू पैटर्न के आधार पर ऑप्शंस दिए हैं मैंने कि आपके इसी तरह से बीएससी आपके क्वेश्चंस पूछ रहा है।
चेराव डांस के बारे में, तो दोस्तों ये भी आपका मिजोरम का है, यानी आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। चींटियों के पैर कितने होते हैं, ये आपका क्वेश्चन पूछा गया था। चींटियों के पैर छः होते हैं, यानी आपका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। दोस्तों कल क्वेश्चन पूछा गया था नवीकरणीय ईंधन और अनवीकरणीय ईंधन के बारे में कुछ था, तो वो तो आपके ऑप्शंस पे डिपेंड करेगा, तो आप उन्हें भी याद कर लीजिएगा कि ये कौन से ईंधन होते हैं। और दोस्तों मैच दी फॉलोइंग करके आपके कुछ क्वेश्चन जगह और वह कौन से मकान वहाँ पे बनते हैं उससे भी पूछे गए थे। तो मैंने एक क्वेश्चन आपको यहाँ टाइप करके दे दिया है। नीचे दिए गए किस राज्य के गांवों में अधिकांश घर मजबूत बांस के खंभों पर जमीन से लगभग तीन से साढ़े तीन मीटर ऊंचे बने पाए जाते हैं। इन घरों की छतें ढालू और फर्श और दीवारें लकड़ी की बनी होती हैं। तो दोस्तों ऐसे घर आपके आसाम में होते हैं। तो आपका ऑप्शन बताइए कौन सा सही हो जाएगा। यस दोस्तों, आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। दोस्तों इससे आधारित आपके और भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर कुछ आपके विभिन्न स्थानों के घरों का विवरण दिया है, इन्हें आप ज़रूर से ज़रूर याद कर लीजिएगा। जैसे मनाली में, मनाली एक पहाड़ी इलाका है, यहाँ भारी बारिश होती है और बर्फबारी भी होती है। मकान पत्थर या लकड़ी के बने होते हैं जिनकी छतें तिरछी होती हैं। राजस्थान में तो दोस्तों ये आपके पूछा भी गया है, मे बी उनतीस दिसंबर की शिफ्ट में। राजस्थान में वर्षा बहुत कम होती है, घर मिट्टी के बने होते हैं, घरों की दीवारें काफ़ी मोटी होती हैं, इन दीवारों पर मिट्टी का लेपन किया जाता है, छतें कटीली झाड़ियों से बनी होती हैं। तो दोस्तों आप ये विशेषताएं ज़रूर से ज़रूर याद कर लीजिएगा, बिकॉज आपके ये घर पूछे जाते हैं और आपको मैच द फॉलोइंग बताना होता है कौन सा घर कौन से प्लेस पर बनाया जाता है। दोस्तों मैं कुछ क्वेश्चन आपको और भी बता देती हूँ, जैसे पश्मीना ऊन किस जानवर से मिलती है? तो दोस्तों ये आपके बकरी से मिलती है। तो दोस्तों ये शायद क्वेश्चन आपका पूछा भी गया था प्रीवियस शिफ्ट में, जो कि मैंने यहाँ पे टाइप करना भूल गई हूँ, तो मैं आपको एक्स्ट्रा फैक्ट में बता देती हूँ। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों मैंने बहुत सारे आपको क्वेश्चन एक्स्ट्रा फैक्ट में बता दिए हैं। तो दोस्तों आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, आपको इस यूट्यूब चैनल पर ऐसे ही वीडियोस मिलते रहेंगे। Thank you for watching the video. Video अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और हो सके तो एक दोस्त को भी शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों आपके ये सभी क्वेश्चन मैंने खुद पी वाई क्यू में करवाए हैं। ये जो भी क्वेश्चंस हैं दोस्तों ये सेम टू सेम मैंने आपके पीवाईक्यू में कराए हुए हैं। तो दोस्तों आप पीवाईक्यू की प्रैक्टिस बहुत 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 अच्छे तरीके से कर लीजिएगा। दोस्तों मैं डेली ही वीडियोस अपलोड करती हूँ मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन करके, तो आप ज़रूर से ज़रूर देख लीजिएगा। Thank you for watching the videos. Please channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। और मैंने इस यूट्यूब चैनल पर पीवाईक्यू के ऑलमोस्ट सभी शिफ्टों के क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस मैंने प्रॉपर आपके लिए अपलोड कर दिए हैं, तो आप चैनल को ज़रूर से ज़रूर विजिट कीजिए, प्रॉपर प्लेलिस्ट चेक कीजिएगा और डे बाय डे सभी के सॉल्यूशन आपको मिल जाएंगे। हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों आपका जो 9 जनवरी को ctet का पेपर हुआ था, उसमें जो आपके हिंदी और इंग्लिश के क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो उनमें जो मुझे पेडागॉजी क्वेश्चन मिले हैं उनका आज हम प्रॉपर एनालिसिस करेंगे कि आपके कैसे क्वेश्चंस पूछे गए थे। जो आपके पैसेज पूछे जाते हैं उनके जवाब तो आप वहीं दे दोगे, तो जो मुझे मिले हैं कि आपके इस तरह पेडागॉजी क्वेश्चन पूछे गए थे, तो मैं उनके ही सॉल्यूशंस आपको करा रही हूँ। तो दोस्तों आपका पहला क्वेश्चन पूछा गया था, what is meant by reading skills on the basis of national curriculum framework 2005। तो आपका इसका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, रीडिंग विथ अंडरस्टैंडिंग। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, अकॉर्डिंग टू जीन पियाजे a language develops from dash to dash speech. तो आपका इसका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, ईगोसेंट्रिक टू सोशलाइज्ड। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, Stephen Krashen theory of second language acquisition consist of. तो आपका इसका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, नेचुरल ऑर्डर हाइपोथेसिस। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, which of the following would be considered as the primary difference between language acquisition and language learning. तो आपका इसका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, लेवल ऑफ एक्सपोजर टू। दोस्तों ये वही क्वेश्चन है जो मुझे मिले हैं कि इस तरह आपके पूछे गए हैं पेडागॉजी में क्वेश्चंस। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। इस यूट्यूब चैनल पर आपको डेली जो पेपर हो रहे हैं उनके एनालिसिस आपको मिलते रहते हैं, तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, writing skills can be best enhance through. तो आपका इसका ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, preparing drafts after brainstorming and editing further. आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, the focus of communicative language teaching is mostly on. तो आपका इसका ऑप्शन थर्ड सही हो जाएगा, enhancing the communicative capacity of learners. आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था।
Which of the following are not true of vocabulary learning. तो आपका इसका ऑप्शन फर्स्ट सही हो जाएगा, विच मीन्स आपका जो ट्रू नहीं है वो आपका सी पॉइंट है, बाकी आपके ए, बी और डी आपके करेक्ट हैं। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, dyslexia is associated with dash disorder. तो आपका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, रीडिंग। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, which of the following describe Krashen natural order hypothesis. तो आपका इसका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, parts of a language are acquired in a predictable order. आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, which theory of Chomsky states that we are all born with an innate understanding of the way language. तो आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, यूनिवर्सल ग्रामर। तो दोस्तों ये मुझे आपके कुछ क्वेश्चन इंग्लिश पेडागॉजी के मिल गए थे, तो उनके मैंने आपको प्रॉपर सॉल्यूशन प्रोवाइड कर दिए हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। और आपको आगे भी सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस आपको ऐसे ही इस यूट्यूब चैनल पर मिलते रहेंगे। तो दोस्तों यहाँ से आपके हिंदी पेडागॉजी क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं। तो आपके जो क्वेश्चंस मुझे हिंदी पेडागॉजी के मिल गए हैं उनका हम प्रॉपर एनालिसिस करेंगे। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन आपका पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा क्रेशन की परिकल्पना के अनुसार अध्यापक द्वारा दिए जा रहे बोधगम्य निवेश का उदाहरण है? तो आपका इसका ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, विद्यार्थियों को उनके पठन स्तर से थोड़े से ऊंचे स्तर की पठन सामग्री पढ़ने के लिए देना। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, वाइगोत्स्की के विचारों पर आधारित कक्षा में डैश पर सबसे अधिक बल दिया जाता है। तो आपका ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, परस्पर अंतःक्रिया। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, एक शिक्षार्थी विशिष्ट बारीकियों को सुनती है, सजाती है और शब्द क्रम के नमूनों को पहचानती है, वह श्रवण हेतु कौन सी युक्ति अपना रही है? तो आपका इसका ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, बॉटम अप श्रवण प्रक्रियाएं। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, पठन कौशल को सफल बनाने से संबंधित नहीं है। तो आपका इसका ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, उपरोक्त में से कोई नहीं। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, एक बच्चा देखने में स्वस्थ है किंतु उसे अपनी दिनचर्या के सामान्य कार्यों में भी मदद की आवश्यकता होती है।
वह विकार से ग्रसित है। तो आपका इसका ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, डिस्प्रैक्सिया। तो दोस्तों, ये मुझे कुछ हिंदी पेडागॉजी क्वेश्चंस मिले थे कि आपके ये क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो मैंने आपको उनके प्रॉपर सॉल्यूशंस प्रोवाइड कर दिए हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। आपको इस यूट्यूब चैनल पर ऐसे ही वीडियोस आपको मिलते रहेंगे, तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। Thank you for watching the videos. Hello दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, जो आपका नाइन जनवरी को पेपर हुआ था Ctet 2022-23 का, उसका आज हम प्रॉपर एनालिसिस करेंगे। तो दोस्तों, जो मुझे क्वेश्चंस पहले मिल गए थे उनका मैंने पहले सोल्यूशन आपको प्रोवाइड कर दिया है, और जो मुझे अब क्वेश्चंस मिले हैं मैं उनका आपको प्रॉपर सोल्यूशन प्रोवाइड कर रही हूँ। तो दोस्तों, ये आपके cdp के कुछ क्वेश्चंस हैं जो मुझे मिले हैं कि ऐसे आपके पूछे गए हैं। तो दोस्तों, आपका पहला क्वेश्चन पूछा गया था, वाइगोत्स्की के सामाजिक रचनावादी सिद्धांत के अनुसार छात्रों के आकलन के लिए निम्नलिखित में से कौन सी विधि उपयुक्त है? तो दोस्तों, इसका ऑप्शन आपका फोर्थ सही हो जाएगा, सहयोगात्मक परियोजनाएं। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, एफ एल एन उपलब्धि के लिए एन ई पी 2020 द्वारा सुझाई गई एक नई नीति है। तो दोस्तों, आप बताइए इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा? यस दोस्तों, इसका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, एक राष्ट्रीय पुस्तक संवर्धन नीति। दोस्तों, एक्स्ट्रा फैक्ट के लिए आपको मैंने एफ एल एन का फुल फॉर्म दे दिया है, आगे आपकी शिफ्ट में पूछा भी जा सकता है, क्योंकि कल की शिफ्ट में आपका निपुण का फुल फॉर्म भी पूछा गया था, तो आपका ये भी फुल फॉर्म पूछा जा सकता है, फाउंडेशनल लिटरेसी एंड न्यूमरेसी। आपका अगला क्वेश्चन अभिकथन और रीजन वाला पूछा गया था, तो आपका अभिकथन दिया गया था, पियाजे के अनुसार चार वर्ष की आयु का बच्चा अपने संज्ञानात्मक दृष्टिकोण से अपनी प्राथमिक भाषा सीखता है। कारण दिया गया था, भाषा बिना वातावरण के केवल संज्ञान के द्वारा ही सीखी जा सकती है। तो दोस्तों, आप बताएं इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। यस दोस्तों, आप इसका पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। ए और आर दोनों सत्य हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, सर्व आत्मवाद यह विश्वास है कि जो कुछ भी मौजूद है उसमें किसी प्रकार की चेतना है। निम्नलिखित में से क्या विकास के पूर्व परिचालन स्तर पर बच्चों में सर्व आत्मवाद के विचार का वर्णन नहीं करता। तो दोस्तों पूछा गया है वर्णन नहीं करता, तो आपका इसका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। फैंसी ड्रेस प्रतियोगिता के लिए एक बच्चा फायरमैन के रूप में तैयार होता है। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, राष्ट्रीय शिक्षा नीति एनईपी 2020 क्या प्रस्तावित करती है? विद्यालय की पाठचर्या की विषय वस्तु में कटौती, विद्यालय की पाठचर्या के लचीलेपन में वृद्धि, रटंत अधिगम को महत्व देना, विवेचनात्मक चिंतन को महत्व देना। तो दोस्तों इसका ऑप्शन आपका तीसरा सही हो जाएगा, फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ, यानी रटंत अधिगम को महत्व नहीं देता, रोट लर्निंग को महत्व नहीं देता है। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, सजा के डर से प्रीता अपने माता-पिता और शिक्षकों की बात मानती है। कोलबर्ग के सिद्धांत के अनुसार वह डैश से संबंधित है। तो आपका इसका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, पूर्व पारंपरिक नैतिकता। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, एनसीएफ 2005 निम्नलिखित में से किस अन्य पाठचर्या क्षेत्र पर ध्यान आकर्षित करता है? कला और विरासत शिल्प, योग और शारीरिक शिक्षा, शांति शिक्षा, स्वास्थ्य शिक्षा। तो दोस्तों आपका इसका ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, ए, बी, सी और डी, यानी सभी पर। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, लक्ष्य प्राप्त करने के लिए शिक्षार्थी किस शिक्षण पद्धति में व्यवहारिक रूप से कार्य करता है? तो दोस्तों आपका इसका ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, व्यवहारिक विधि। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। इस यूट्यूब चैनल पर आपके लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए गए हैं, क्योंकि दोस्तों ये सभी क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से ही पूछे जाते हैं। तो दोस्तों आप पीवाईक्यू की प्रैक्टिस ज़रूर से ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, वाइगोत्स्की डैश डैश और डैश पर केंद्रित है। तो आपका इसका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, भाषा, संस्कृति और ज्ञान। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, जीन पियाजे के अनुसार बच्चा किस आयु वर्ग में अमूर्त तर्क विकसित करता है? तो दोस्तों आप इसका ऑप्शन आपका फोर्थ सही हो जाएगा, ग्यारह से चौदह वर्ष।
आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था फुल फॉर्म ऑफ निपुण। निपुण का फुल फॉर्म आपको बताना था। तो आपका निपुण का फुल फॉर्म होता है national initiative for proficiency with reading and understanding of numeracy. तो इसे आप याद कर लीजिएगा। दोस्तों, मैंने एक्स्ट्रा फैक्ट के लिए आपको एक, एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी करा दिया है। निपुण भारत योजना के संबंध में गलत कथन का चयन कीजिए। तो दोस्तों, आप ये कथन रीड कीजिए और बताइए कौन सा कथन गलत है। यस दोस्तों, आपका इसका सेकेंड ऑप्शन गलत है। त्रिस्तरीय कार्यान्वयन रणनीति, राष्ट्रीय जिला स्कूल। तो दोस्तों, आपके जो फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ ऑप्शन दिए गए ये तीनों ही आपके सही हैं। जो आपका गलत कथन है वह आपका दूसरा। तो दोस्तों, ये आप फैक्ट्स ज़रूर याद कर लीजिएगा। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सी बाल केंद्रित आकलन की विशेषता नहीं है? तो इसमें आपका ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, सेकंड और थर्ड दोनों। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, डिसलेक्सिया ग्रसित बच्चों की पहचान किस प्रकार की जा सकती है? तो आपका इसका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, उनके पढ़ने और लिखने की कौशलता के विश्लेषण से। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सी प्रगतिशील शिक्षा की विशेषताएं हैं? तो दोस्तों, आपका इसका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, जीवन पर्यंत अधिगम और सामाजिक कौशल पर जोर देना। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, नई जानकारी के जवाब में डैश में पहले से मौजूद स्कीमा को बदलना या नए को विकसित करना शामिल है। तो आपका इसका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, समायोजन। तो दोस्तों, मुझे जितने क्वेश्चन मिले थे कि आपके इस तरह क्वेश्चन पूछे गए हैं या पूछे जा रहे हैं, उनका मैंने आपको प्रॉपर सॉल्यूशन प्रोवाइड कर दिया है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। आपको इस यूट्यूब चैनल पर ऐसे ही वीडियोस मिलते रहेंगे, तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you for watching the videos. Hello दोस्तों, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, जो आपका टेंथ जनवरी को Ctet 2022-23 का पेपर हुआ था, उसमें जो आपके क्वेश्चंस पूछे गए थे उनका आज हम प्रॉपर सॉल्यूशन करेंगे। तो दोस्तों, आपके क्वेश्चंस वही रिपीट हो रहे हैं जिनको मैं बार बार करा रही हूँ। इवन जो मैं आपको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी बताती हूँ वही सारे क्वेश्चंस आपके आते रहते हैं, या मैं डायरेक्टली आपको क्वेश्चंस ही कराऊंगी। अब एक्स्ट्रा फैक्ट्स ज़्यादा नहीं लाऊंगी बिकॉज आपके सेम वही चीज़ें आ रही हैं। दोस्तों, आपका पहला क्वेश्चन पूछा गया था, दमन द्वीप की प्रमुख कला तो दोस्तों इसमें आपका ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, कछुए की कवच की चित्रकारी। दोस्तों ये वही क्वेश्चंस हैं जो मुझे मिले हैं कि आपके इस तरह क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं या पूछे गए हैं। तो दोस्तों आप इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस ज़रूर कर लीजिएगा बिकॉज़ क्वेश्चंस रिपीट हो रहे हैं। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, डैश शहर जरी कढ़ाई के लिए प्रसिद्ध है। तो दोस्तों बताइए इसमें आपका ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा। यस दोस्तों, आपका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, बनारस। दोस्तों बनारस और भी कई चीज़ों के लिए प्रसिद्ध है, जैसे बनारसी साड़ियाँ। तो दोस्तों मैंने एक्स्ट्रा फैक्ट में आपको 28 या 29 दिसंबर को जो पेपर हुए थे उसमें कराया था कि कौन सी साड़ियाँ कहाँ की प्रसिद्ध हैं, तो आप वो वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा बिकॉज़ वो बहुत ज़्यादा रिच कंटेंट था, बिकॉज़ उसमें मैंने बहुत सारी चीज़ें आपको एक्स्ट्रा फैक्ट में बताई थी, तो आप उन वीडियोस को ज़रूर देख लीजिएगा। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, एक लड़का भ्रमण के लिए ऐसी जगह गया जहां घरों की छत ढलुआ थी, घर की छत अंदर की तरफ लकड़ी की थी, घर जमीन से तीन से साढ़े तीन मीटर पर बने हुए थे और वहाँ पर वर्षा सामान्य से अधिक होती है। तो लड़का कौन सी जगह भ्रमण पर गया? तो आपको बताना है कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। यस दोस्तों, आसाम आपका करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों मैंने कल भी आपको एक्स्ट्रा फैक्ट में बताया भी था, ये क्वेश्चन वही विशेषताओं के द्वारा आपसे पूछ लिया गया है। निम्नलिखित में से किस राज्य में अधिकांश ग्रामीण ढलानदार छतों वाले मजबूत बांस के खंभों पर जमीन से तीन से साढ़े तीन मीटर ऊपर अपने लकड़ी के घर बनाते हैं? तो दोस्तों आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, आसाम। दोस्तों ये सारी विशेषताएं जैसे यहाँ पे दिया है, ढलवा थी या सामान्य से अधिक वर्षा होती है, इस तरह आपके क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, जरूर याद रखिएगा आसाम। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, हमारे देश में योग दिवस मनाया जाता है, इनमें से कौन विश्व की योग राजधानी है? तो दोस्तों इसमें आपका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, ऋषिकेश। दोस्तों मैं आपको एक्स्ट्रा फैक्ट में बता दे रही हूँ, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया गया, तो दोस्तों आपका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, ट्वेंटी फर्स्ट जून। दोस्तों कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी आ जाते हैं जो पहले पूछे नहीं गए हैं, तो आप इन्हें याद ज़रूर रखिएगा। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, दोस्तों ये क्वेश्चन आपका कई बार रिपीट हो चुका है। नीचे दी गई विशेषताओं वाले पक्षी का नाम क्या है? एक पक्षी ऐसा जिसके सिर पर मुकुट और पूंछ पर सिक्के, सिर से पूंछ तक नीले रंग की कई रंगत। तो दोस्तों आपका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, मोर।
आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, राज्य के मानचित्र के एक कोण पर पैमाना एक centimetre is equal to one hundred ten metre वर्णित है। यदि मानचित्र पर किन्हीं दो शहरों के मध्य मापी गई दूरी 9.7 सेंटीमीटर है तो दोनों शहरों के मध्य वास्तविक दूरी लगभग है। दोस्तों, आपको सिर्फ 9.7 से 110 का मल्टीप्लाई करा दोगे तो दोस्तों आपका ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, खुजली रोग का संबंध मानव शरीर के निम्न में से किस भाग से है? तो दोस्तों आप स्वयं बताइए इसका आंसर क्या होगा। यस दोस्तों, आपका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, लेफ्टिनेंट कमांडर वहीदा प्रिज्म भारतीय नौसेना में डॉक्टर हैं, उसके बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? वह परेड का नेतृत्व करने वाली पहली महिला हैं। वह हिमाचल प्रदेश से हैं। उन्होंने जम्मू मेडिकल कॉलेज से एमबीबीएस किया है। वह अपने स्कूल के दिनों में एक गर्ल गाइड थीं। तो दोस्तों इसमें आपका ऑप्शन जो सही हो जाएगा वो है पहला, ए सी डी आपके कथन सही दिए गए हैं। दोस्तों ये सभी क्वेश्चंस वही हैं जो मुझे मिले हैं कि आपके इस तरह क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। इस यूट्यूब चैनल पर आपको ऐसे ही डेली पेपर के एनालिसिस आपको मिलते रहते हैं, तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और दोस्तों पी वाई क्यू की प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा, बिकॉज़ ये सारे क्वेश्चन आपके पी वाई क्यू से ही पूछे जाते हैं। तो दोस्तों मैंने मेरे यूट्यूब चैनल पर ऑलमोस्ट सभी शिफ्टों के पी वाई क्यू आपको करा दिए हैं, तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को विज़िट करें, प्लेलिस्ट चेक करें, आपको सब्जेक्ट वाइज वीडियोस मिल जाएंगे। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, दोस्तों ये मैंने क्वेश्चन मल्टीपल टाइम्स आपको एक्स्ट्रा फैक्ट में किस किस तरीके से पूछा जा सकता है मैंने सभी तरीके से बताया हुआ है और दोस्तों वही क्वेश्चंस आ रहे हैं। मुक्तापुर पोचमपल्ली ज़िले का एक गांव है। इस ज़िले के ज़्यादातर परिवार बुनकर हैं और उनके द्वारा बुने गए कपड़ों को पोचमपल्ली कहते हैं। यह जिला किस राज्य का भाग है? तो दोस्तों इसमें आपका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, तेलंगाना। दोस्तों अगर इसमें ऑप्शन तेलंगाना आपका नहीं दिया गया होता तो दोस्तों आप आंध्र प्रदेश को टिक कर देते, क्योंकि दोस्तों तेलंगाना आपका आंध्र प्रदेश से ही अलग हुआ है। और दोस्तों ये सिल्क के लिए प्रसिद्ध है, तो ये भी आप याद रखिएगा, बिकॉज़ उस तरह भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं आपकी प्रीवियस शिफ्ट में।
आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा मेला गुजरात में अरुणाचल प्रदेश की मिश्मी जनजाति के साथ अपने संबंध को साझा करने के लिए आयोजित किया जाता है? यह मेला उस अमर यात्रा का जश्न मनाता है जो रुक्मणी ने अरुणाचल प्रदेश से गुजरात तक भगवान कृष्ण के साथ की थी। तो दोस्तों, इसका ऑप्शन आपका पहला सही हो जाएगा, माधवपुर मेला। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, दोस्तों एक क्वेश्चन आपका आया था, दक्षिण भारत का सबसे बड़ा मेला। तो दोस्तों, इसमें आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, समक्का सरलम्मा। तो दोस्तों, जो भी आपके आए हों आप उन्हें देख लीजिएगा, बिकॉज़ मुझे ये क्वेश्चंस मिले हैं कि आपके पूछे गए थे। तो अगर आपका ये वाला पूछा गया होगा तो और आपका ये वाला भी पूछा गया होगा, बिकॉज़ ये मुझे दोनों ही मेला से रिलेटेड क्वेश्चंस मिले थे। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, अंतरिक्ष में यात्रा के लिए प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों, आपका रॉकेट प्रयोग किया जाता है, तो इसे आप याद रखिएगा। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, ईवीएस में सीसीई का अर्थ छात्रों का किसके लिए आकलन करना है? तो दोस्तों, आपका ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, ईवीएस में मूल्यांकन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण मात्रात्मक डेटा एकत्र कर सकता है? असाइनमेंट, पेपर पेंसिल टेस्ट, उपाख्यानात्मक रिकॉर्ड, वर्कशीट यानी कार्यपत्रक। तो दोस्तों, इसमें आपका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, ए, बी तथा डी। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, ईवीएस की एक शिक्षिका जो अपने छात्रों में सृजनात्मकता को बढ़ावा देने के लिए अपसारी प्रश्न पूछेगी उसे चुनिए। तो दोस्तों, आप बताएं इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। यस दोस्तों, आपका सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा, ध्वनि प्रदूषण को कम करने के लिए आप क्या कदम उठाएंगे। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, ईवीएस का शिक्षक छात्रों को भूकंप, ज्वालामुखी आदि के बारे में समझाना चाहता है। शिक्षक द्वारा निम्नलिखित में से किस शिक्षण सहायक सामग्री का उपयोग किया जा सकता है? तो दोस्तों, इसमें आपका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, मॉडल यानी प्रतिमान। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, संरक्षित तकनीक और किसान और भूख व्यापक विषय डैश के उपभाग हैं। तो दोस्तों बताइए कौन सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा? आश्रय, खाद्य, पानी, यात्रा। यस दोस्तों, आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, खाद। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, एनईपी में राष्ट्रीय आकलन केंद्र परख का उद्देश्य क्या है? तो दोस्तों आप बताएं इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा।
यस दोस्तों, आपका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, मानदंड, मानक और दिशा निर्देश निर्धारित करना। तो दोस्तों, ये मुझे कुछ क्वेश्चंस मिले हैं और साथ ही साथ मैंने आपको कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट में ऐड ऑन करके क्वेश्चंस भी आपको बता दिए हैं। तो दोस्तों, आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। आपको इस यूट्यूब चैनल पर ऐसे ही वीडियोस मिलते रहेंगे, तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा और हो सके तो एक दोस्त को शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you for watching the videos. और दोस्तों, पी वाई क्यू की प्रैक्टिस ज़रूर कर लीजिए, बिकॉज आपके क्वेश्चंस पी वाई क्यू से ही पूछे जाते हैं, तो आप पी वाई क्यू की प्रैक्टिस ज़रूर कर लीजिए। और दोस्तों, जो मैं डेली एनालिसिस करा रही हूँ तो वो वीडियोस ज़रूर देख लीजिए, आप खुद समझ पाएंगे क्वेश्चंस कितने सारे रिपीट होते हैं। Thank you for watching the videos. Hello दोस्तों, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, जो आपका टेंथ जनवरी को Ctet 2022-23 का पेपर हुआ था, तो उसमें जो क्वेश्चंस पूछे गए थे उनका आज हम प्रॉपर एनालिसिस करेंगे। तो दोस्तों, जो आपके क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो मुझे ये क्वेश्चंस आपके मिले हैं कि कुछ इस तरह आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं या आपके ये पूछे गए हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपका पहला क्वेश्चन पूछा गया था, पियाजे के अनुसार मन की विभिन्न संरचनाएं होती हैं जो अनुभवों के अनुकूल होने में मदद करती हैं, यह डैश कहलाता है। तो दोस्तों, आपका ऑप्शन इसमें पहला सही हो जाएगा, स्कीमा। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, एक बच्चा जो पढ़ना और लिखना सीख रहा है वह वर्णमाला के सभी अक्षर जानता है, लेकिन वह अभी तक शब्दों को पढ़ या लिख नहीं सकता, लेकिन शिक्षक की मदद से वह छोटे शब्दों को पढ़ना और लिखना सीख सकता है। इस स्थिति में छोटे शब्दों को पढ़ना और लिखना शिक्षार्थी के लिए डैश है और जो शिक्षक उन्हें सीखने के सीखने में मदद करता है वह डैश है। तो दोस्तों, आप बताएं इसका ऑप्शन आपका कौन सा सही हो जाएगा। यस दोस्तों, आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, जेड पी डी और स्कैफोल्डिंग यानी zone of proximal development and scaffolding. आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, प्रियंका पठन वैफल्य से पीड़ित है तो वह निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण दिखाएगी? यस दोस्तों, आपका इसका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, धारा प्रवाह पढ़ने में असमर्थता। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, एक शिक्षक होने के नाते डिस्ग्राफिया से पीड़ित युवा छात्रों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपचार उपयोगी है? लेखन कार्यों के लिए अतिरिक्त समय देना, नकल करने की गतिविधि को कम करना, कार्य को छोटे भागों में विभाजित करना, कम तनाव वाले अवसर प्रदान करना।
तो दोस्तों आप बताएं इसका कौन सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। यस दोस्तों, आपका ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से अवधान कमी अतिसक्रियता व्यतिक्रम एडीएचडी वाला बच्चा किस तरह की विशेषता दर्शाता है? तो दोस्तों आप बताएं इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। यस दोस्तों, आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, आसानी से विचलित होने की प्रवृत्ति। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, बच्चे की वृद्धि और विकास के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो दोस्तों आपका इसका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, विकास व्यक्ति में समग्र परिवर्तन को दर्शाता है। इसमें परिपक्वता के लक्ष्य की दिशा में एक व्यवस्थित और सुसंगत प्रकार में परिवर्तन शामिल है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। और आपको इस यूट्यूब चैनल पर ऐसे ही डेली पेपर के एनालिसिस मिलते रहेंगे, तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और दोस्तों ये वही क्वेश्चंस हैं जो आपके पूछे जा रहे हैं, तो दोस्तों आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, बेबी भव्या अपने खिलौने की तलाश शुरू करती है जो उसकी माँ द्वारा छिपाए गए थे। भव्या विकास की किस अवस्था में है? तो दोस्तों इसमें आपका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, संवेदी गामक अवस्था, सेंसरी मोटर स्टेज। तो आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, एनसीएफ 2005 के अनुसार छात्रों के लिए भौतिक रूप से असुविधा प्राप्त करने वाला साधारण अंश है। तो दोस्तों आप बताएं इसमें आपका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा। यस दोस्तों, आपका ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, चॉम्स्की का भाषा विकास सिद्धांत भाषा शिक्षकों की सहायता करता है क्योंकि उनका मानना है कि। तो दोस्तों आपका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, बच्चे कोई भी मानव भाषा सीखने की अंतर्निहित क्षमता के साथ पैदा होते हैं। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, स्कूल आधारित सीसीई की विशेषताएं क्या है? तो दोस्तों इसमें आपका ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, एक नैतिक व्यक्ति होने के लिए रोहन हमेशा दूसरों की स्वीकृति लेता है। रोहन कोहलबर्ग के नैतिक सिद्धांत के किस चरण में है? तो दोस्तों आप बताएं इसका आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। यस दोस्तों, आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, अच्छे पारस्परिक संबंध। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, लेव वाइगोत्स्की के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कारक बच्चों के संज्ञानात्मक विकास को सुगम बनाते हैं? सांस्कृतिक उपकरण, सामाजिक उपकरण, संतुलन, पुरस्कार। दोस्तों, इसमें आपका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, फर्स्ट और सेकंड, यानी सांस्कृतिक उपकरण, सामाजिक संपर्क। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण विकास के समीप अभिमुख सिद्धांत को दर्शाता है? तो दोस्तों, इसमें आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, भुजाओं के प्रभावी प्रयोग से हाथों का इस्तेमाल करने की क्षमता बढ़ती है। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, मूलभूत साक्षरता और संख्यात्मकता यानी एफ एल एन कार्यक्रम कक्षा में शिक्षण के लिए उपयोग की जाने वाली विधियों पर विधियों पर अधिक ध्यान केंद्रित करता है। छात्रों के निर्माण के लिए शिक्षण की सर्वोत्तम उपयुक्त विधियां क्या हैं? तो दोस्तों, आप बताएं इसमें आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। यस दोस्तों, आपका ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, रचनावादी ढांचे में बच्चे को किस रूप में देखा जाता है? तो दोस्तों, आप बताएं आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। यस दोस्तों, आपका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, एक समस्या समाधानकर्ता और वैज्ञानिक अन्वेषक। तो दोस्तों, ये आपके कुछ क्वेश्चंस पूछे गए थे जो मुझे मिले थे। तो दोस्तों, मैंने आपको इनका प्रॉपर सॉल्यूशन प्रोवाइड कर दिया है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। इस यूट्यूब चैनल पर डेली पेपर के एनालिसिस के वीडियोस आपको मिलते रहते हैं, तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you for watching the videos. और दोस्तों, पी वाई क्यू की प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा, बिकॉज दोस्तों क्वेश्चन आपके उन्हीं से पूछे जाते हैं। तो दोस्तों, आप पी वाई क्यू की प्रैक्टिस ज़रूर से ज़रूर कर लीजिएगा आपके एग्ज़ाम से पहले। दोस्तों, मैंने ऑलमोस्ट जो आपके 2021-22 के सभी शिफ्टों के ऑलमोस्ट सभी पेपर आपको प्रोवाइड कर दिए हैं, तो आप यूट्यूब चैनल को विज़िट ज़रूर कीजिएगा और प्ले लिस्ट चेक कीजिएगा, आपको सब्जेक्ट वाइज आपको सभी वीडियोस मिल जाएंगे। Thank you for watching the videos. Hello दोस्तों, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, जो आपका टेंथ जनवरी को ctet 2022-23 का पेपर हुआ था, तो उसमें जो आपके हिंदी और इंग्लिश पेडागॉजी में क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो जो मुझे क्वेश्चंस मिले हैं कि आपके इस तरह क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो उनका आज हम प्रॉपर एनालिसिस करेंगे कि आपके किस तरह क्वेश्चन पूछे गए थे और मैं आपको उनका प्रॉपर सॉल्यूशन प्रोवाइड कर रही हूँ। तो दोस्तों, आपका पहला क्वेश्चन पूछा गया था, The main objective of C C E is. तो दोस्तों इसमें आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, to record the methods of learning in order to make the required improvements. आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, B F Skinner claimed that language is learn through. तो दोस्तों आपका इसका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, रीइंफोर्समेंट एंड इंगेजमेंट। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, Amrita a language learner acquires language not when the input is repeated several times, but when the input is understood, when she understands what is means and can make use of it. Stephen Krashen, one of the researchers in language acquisition, has called it. तो दोस्तों आपका ऑप्शन इसमें दूसरा सही हो जाएगा, कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट। दोस्तों ये वही क्वेश्चंस हैं जो आपके पेडागॉजी में पूछे गए हैं। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, which of the following ways to improve the writing skills of the students. तो दोस्तों बताइए आपका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा। Provide guidance throughout the writing process, regularly assign brief writing exercises, guide him or her about the structure of words. तो यस दोस्तों आपका ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, Raunak and Preeti class third learners are reading a prose passage containing a short story. Raunak is reading the story to learn vocabulary, language skills and comprehension, while Preeti is reading the pleasure there is no language or vocabulary drilling. What kind of reading strategies are followed by Raunak and Preeti? दोस्तों बताएं आपका कौन सा ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। यस दोस्तों आपका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, इंटेंसिव एंड एक्सटेंसिव रिस्पेक्टिवली। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, which language skills are coming under the receptive skills, speaking, listening, reading, writing. तो दोस्तों बताएं आपका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा। यस दोस्तों आपका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, only second and third, listening और रीडिंग। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, stories during the early years of language learning are. तो दोस्तों बताएं आपका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा।
यस दोस्तों, आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, इनपुट्स फॉर लैंग्वेज लर्निंग। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। आपको इस यूट्यूब चैनल पर ऐसे ही डेली पेपर के एनालिसिस के वीडियोस मिलते रहेंगे, तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, which of the following methods is focused on oral work and pronunciation taught through drills. तो दोस्तों, इसमें आपका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, ऑडियो लिंगुअल मेथड। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, in which method in which method of teaching language the learning is based on repetition of dialogues and phrases about everyday situations. तो दोस्तों, इसमें आपका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, ऑडियो लिंगुअल मेथड। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, which two of the following are true as per current understanding of language learning. Errors and learning areas, errors hamper language learning, errors should be corrected then and there, errors are feedback for the teachers. तो दोस्तों, आप बताएं आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। यस दोस्तों, आपका ए और डी सही हो जाएंगे। Errors are learning areas, errors are feedback for the teachers. तो दोस्तों, यहाँ पर आपके इंग्लिश पेडागॉजी में जो क्वेश्चंस पूछे गए थे तो वो यहाँ पर आपके समाप्त हो जाते हैं। अब दोस्तों, आपके हिंदी पेडागॉजी के जो मुझे क्वेश्चंस मिले थे उनका अब हम प्रॉपर एनालिसिस करेंगे कि किस तरह आपके हिंदी पेडागॉजी में क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो दोस्तों, आपका पहला क्वेश्चन पूछा गया था, भाषा शिक्षण के संबंध में कौन सी बात उपयुक्त है। तो दोस्तों बताएं आपका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा। यस दोस्तों, आपका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, भाषा शिक्षण संप्रेषण कुशलता में दक्षता लाती है। दोस्तों, ये वही क्वेश्चन है जो मुझे मिले हैं कि आपके इस तरह पेपर में पूछे गए हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। आपको इस यूट्यूब चैनल पर डेली paper analysis के वीडियोस मिलते रहेंगे, तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, संप्रेषण की सफलता निर्भर करती है। तो दोस्तों बताएं आपका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा।
यस दोस्तों, आपका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, अर्थ बोध पर। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, व्याकरण शिक्षण की निगमन पद्धति डैश पर सर्वाधिक बल देती है। तो यस दोस्तों, ये आपके नियम पर अधिक बल देती है, तो आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, सीबीएसई द्वारा 2009 में शिक्षा के अधिकार अधिनियम के तहत मूल्यांकन से आशय है। तो दोस्तों आप बताएं आपका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा। यस दोस्तों, आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, नकल की प्रवृत्ति को रोकना व सृजनशीलता को देना। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, नोम चॉम्स्की के अनुसार भाषा अर्जन क्षमता डैश होती है। तो दोस्तों आपका ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, जन्मजात। तो दोस्तों जो मुझे आप क्वेश्चंस मिले इंग्लिश और हिंदी पेडागॉजी के कि आपके इस तरह क्वेश्चन पूछे गए थे, तो उनका मैंने आपको प्रॉपर सॉल्यूशन प्रोवाइड कर दिया है। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। Thank you for watching the videos. और दोस्तों पीवाईक्यू की प्रैक्टिस ज़रूर कर लीजिएगा। तो दोस्तों मैंने ऑलमोस्ट सभी शिफ्टों के पीवाईक्यू कराए हैं, तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को विज़िट करें और सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस देख लीजिए। हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों जो आपका एलेवेंथ जनवरी को Ctet 2022-23 का पेपर हुआ था, तो उसमें जो आपके cdp के क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो उनमें जो मुझे क्वेश्चंस मिले हैं कि आपके इस तरह क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, तो मैं उनका आज प्रॉपर सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड कर रही हूँ। तो दोस्तों आपका पहला क्वेश्चन पूछा गया था, अत्यधिक शारीरिक गति डैश और डैश एडीएचडी की प्राथमिक विशेषताएं हैं। तो दोस्तों बताएं कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। यस दोस्तों, आपका सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा, असावधानी कॉमा आवेग। दोस्तों ये वही क्वेश्चंस हैं जो मुझे मिले हैं कि आपके इस तरह क्वेश्चंस आपके एलेवेंथ जैन की शिफ्ट को पूछे गए हैं। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, कथन ए, भौतिक क्षेत्र की विशेषता यह है कि मनुष्य विकास की सभी अवस्थाओं में विशेष रूप से बाल्यावस्था और किशोरावस्था के दौरान कैसे वृद्धि करते हैं और कैसे शारीरिक रूप से बदलते हैं। कथन बी, मनोवैज्ञानिक क्षेत्र व्यक्ति के पर्यावरण के समायोजन पर केंद्रित है। तो आपको सही विकल्प बताना है। तो आपका दोस्तों इसमें थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा, ए और बी दोनों सत्य हैं।
आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, लेव वाइगोत्स्की ने अपने सामाजिक रचनावाद सिद्धांत में निम्न में से किसे विद्यार्थियों में अधिगम को सुसाध्य करने हेतु उपयुक्त बताया है? तो दोस्तों आप बताएं कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। यस दोस्तों, आपका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, सहकर्मी सहयोगिता। दोस्तों अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगे तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। इस यूट्यूब चैनल पर आपको डेली पेपर के एनालिसिस के वीडियोस मिलते रहते हैं, तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 का केंद्र बिंदु क्या है? तो दोस्तों बताएं कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। यस, आपका सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा, बहुविषयकता और समग्र शिक्षा। आपका अगला क्वेश्चन अभिकथन और कारण वाला पूछा गया था। अभिकथन, मोहन का मानना है कि किसी की मदद से सीखना कहीं अधिक प्रभावी है, इसलिए वह विभिन्न तरीकों का उपयोग करके अपने छात्रों को उनके सीखने में मदद करता है। कारण दिया गया था, पाठ वह शब्द है जिसमें स्वयं द्वारा सीखने और दूसरों की सहायता से सीखने के बीच अंतर को परिभाषित किया गया है। तो दोस्तों आपका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, ए सही है लेकिन आर आपका गलत है। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, किसने प्रस्तावित किया कि सांस्कृतिक उपकरण संज्ञानात्मक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं? तो दोस्तों बताएं कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। यस, आपका पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, लेव वाइगोत्स्की। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, पियाजे की संज्ञानात्मक विकास दशाओं में अविपर्यात्मक भाव का लोप इस दशा से संबंधित है। तो दोस्तों बताएं कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। यस, आपका सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा, पूर्व परिचालन अवस्था। बेसिकली इरिवर्सिबिलिटी से था ये। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, एक घोड़े को देखकर एक तीन वर्षीय बालिका चकित होकर बोली, वाह इतना बड़ा कुत्ता। जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार बालिका की यह प्रतिक्रिया निम्न में से किसका उदाहरण है? तो दोस्तों बताएं कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। यस, आपका पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, आत्मसातकरण या समावेशन। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, रोहित ने अजय की डेस्क से ली हुई पेंसिल वापस रख दी क्योंकि उसे पकड़े जाने पर सजा मिलने का डर था। यह कथन कोहलबर्ग के सिद्धांत के किस स्तर का वर्णन करता है?
यस दोस्तों, आपका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, पूर्व परंपरागत स्तर। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, सुदीप्ता बच्चों को उत्तर प्रदेश में देखी गई अमानवीय परिस्थितियों से बचने में मदद करने के लिए अथक प्रयास करती है। वह ऐसा इसलिए करती है क्योंकि वह मानती है कि यह करना सही है, भले ही वह अक्सर इन बच्चों की मदद करते समय खुद को जानलेवा स्थितियों में पाती है। सुदीप्ता ने कोलबर्ग के नैतिक विकास के किस चरण को प्रदर्शित किया है? तो दोस्तों बताएं कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। यस, आपका फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा, सार्वभौमिक नैतिक सिद्धांत। दोस्तों ये वही क्वेश्चंस हैं जो आपके इलेवेंथ जैन की शिफ्ट को पूछे गए हैं और मुझे आपके ये क्वेश्चंस मिले हैं कि आपके इस तरह क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं या आपके पूछे गए हैं। तो दोस्तों मैं उन्हीं का आपको प्रॉपर सोल्यूशन प्रोवाइड कर रही हूँ। ये आपके सभी सीडीपी में क्वेश्चंस पूछे गए थे। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में प्रस्तावित समग्र 360 डिग्री बहुआयामी प्रगति पत्र को क्या दर्शाना चाहिए? यस दोस्तों, आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, विद्यार्थियों की संज्ञानात्मक, भावात्मक व मनोगत्यात्मक आयामों में प्रगति। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क यानी एनसीएफ 2005 अनुशंसा करता है कि शिक्षण को अधिकतम महत्व देना चाहिए। तो दोस्तों बताएं आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। यस, आपका पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, कक्षा अधिगम को स्कूल के बाहर के जीवन से जोड़ने में। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, ये भी आपका अभिकथन और कारण वाला पूछा गया था। मुस्कान अपने छात्रों से कहती है कि हम अपने दैनिक जीवन के कार्यों में अच्छा प्रदर्शन करने के लिए कई प्रकार की बुद्धि का उपयोग करते हैं। कारण दिया गया था, अल्फ्रेड बिनेट ने कई प्रकार की बुद्धि का प्रस्ताव दिया, जैसे भाषाई बुद्धि, प्राकृतिक बुद्धि, दृश्य स्थानिक बुद्धि आदि। तो दोस्तों बताएं कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। यस, आपका सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा, ए सच है लेकिन आर झूठ है या गलत है। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, लड़कों के लिए बंदूकें और लड़कियों के लिए गुड़िया किस प्रकार की रूढ़िवादी धारणा को दर्शाती है? तो दोस्तों बताएं कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा।
यस, ये आपका सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा, जेंडर संबंधी रूढ़िवादी धारणा। दोस्तों, ये वही क्वेश्चंस हैं जो आपके पूछे जा रहे हैं या आपके पूछे गए हैं और यही क्वेश्चंस मुझे मिले थे कि आपके इस तरह क्वेश्चन पूछे गए हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। इस यूट्यूब चैनल पर आपको ऐसे ही डेली पेपर की एनालिसिस मिलती रहेगी, तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और दोस्तों, पीवाईक्यू की प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा बिफोर योर एग्ज़ाम, बिकॉज आपके क्वेश्चंस पीवाईक्यू से पूछे जाते हैं, तो आप पीवाईक्यू की प्रैक्टिस ज़रूर से ज़रूर कर लें। दोस्तों, मैंने ऑलमोस्ट सभी शिफ्टों के पीवाईक्यू अपलोड कर दिए हैं, तो आप चैनल को विज़िट ज़रूर कीजिएगा। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, कक्षा छः की छात्रा रूपा कहानियों की किताब पढ़ना पसंद करती है। उसने अपनी कक्षा में सबसे अधिक किताबें पढ़ी हैं और अपने शिक्षकों की चहेती है। छात्रा डैश। तो दोस्तों, आपका इसका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, आंतरिक रूप से प्रेरित है। तो दोस्तों, ये मुझे सीडीपी के कुछ क्वेश्चंस मिले थे कि आपके इस तरह पेपर में पूछे जा रहे हैं। तो दोस्तों, आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you for watching the videos. Hello दोस्तों, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, जो आपका एलेवेंथ जनवरी को ctet 2022-23 का पेपर हुआ था, उसमें जो आपके क्वेश्चंस पूछे गए थे उनका आज हम प्रॉपर एनालिसिस करेंगे। तो दोस्तों, ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो मुझे मिले हैं कि आपके इस तरह क्वेश्चंस एलेवेंथ जैन को पूछे गए थे। तो दोस्तों, आपका पहला क्वेश्चन पूछा गया था, ताजमहल को पीला करने के लिए इनमें से कौन जिम्मेदार है? तो दोस्तों, बताएं इसका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा। यस दोस्तों, आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, सल्फर डाइऑक्साइड यानी SO2। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, महाराष्ट्र की परंपरागत साड़ी। तो दोस्तों, आपके ऑप्शन कुछ इस तरह आए होंगे, नौआरी या पैठणी साड़ी। तो दोस्तों, ये महाराष्ट्र की परंपरागत साड़ियाँ हैं, तो इन्हें आप याद कर लीजिएगा। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, भारत में विवाह की न्यूनतम आयु। तो दोस्तों, महिलाओं के लिए 18 वर्ष और पुरुषों के लिए 21 वर्ष। तो दोस्तों, इसे आप याद कर लीजिएगा। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, नीता आंध्र प्रदेश जाती है और वह दो साड़ियाँ खरीदती हैं जो विशेष रूप से वहाँ बनाई जाती हैं, वे क्या कहलाती हैं? तो बताएं दोस्तों, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? यस, आपका सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा, पोचमपल्ली और कलमकारी। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन भारत का केंद्र शासित प्रदेश है? तो दोस्तों, भारत में 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश है। तो दोस्तों, ऑप्शन में जो ऊपर से 3 तक दिए गए हैं वे सभी आपके राज्य हैं और जो ऑप्शन आपका फोर्थ है वो आपका यूटीज़ है, यानी केंद्र शासित प्रदेश। तो आपका लद्दाख और पुडुचेरी करेक्ट हो जाएगा क्योंकि ये भारत के केंद्र शासित प्रदेश हैं। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, कुडुक भाषा में तोरंग का क्या अर्थ है? तो दोस्तों, इसका ऑप्शन आपका पहला सही हो जाएगा, वन। दोस्तों, ये मैंने क्वेश्चंस आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में कराए हुए हैं, तो आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर की प्रैक्टिस ज़रूर कर लीजिएगा क्योंकि आपके क्वेश्चंस उन्हीं से पूछे जाते हैं। तो आप पीवाईक्यू की प्रैक्टिस ज़रूर कर लीजिएगा। आप मेरे यूट्यूब चैनल को विज़िट करें, मैंने ऑलमोस्ट सभी शिफ्टों के वीडियो अपलोड कर दिए हैं, तो आप चैनल को विज़िट करें और सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस देख लीजिए। और दोस्तों, इस यूट्यूब चैनल पर डेली पेपर की एनालिसिस आपको मिलती रहती है, तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, एक व्यक्ति 30 अगस्त 2015 को अहमदाबाद से त्रिवेंद्रम के लिए एक एक्सप्रेस ट्रेन में चढ़ा। ट्रेन अहमदाबाद से डेढ़ बजे रवाना हुई और 1 सितंबर 2015 को साढ़े सात बजे त्रिवेंद्रम पहुंची। यदि अहमदाबाद और त्रिवेंद्रम के बीच की दूरी बाईस सौ अड़सठ किलोमीटर है, तब दोनों स्टेशनों के बीच ट्रेन की औसत चाल क्या थी? तो दोस्तों, इसमें आपको औसत चाल फाइंड करनी है। तो दोस्तों, औसत चाल का फॉर्मूला होता है total distance upon total time. तो आप टोटल डिस्टेंस कैलकुलेट कर लीजिए, जो कि आपकी बाईस बाईस सौ अड़सठ दी गई है। टोटल टाइम आप निकाल लीजिएगा और डिवाइड कर दीजिएगा, आपकी औसत चाल निकल आएगी। तो दोस्तों, इसमें आपका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, 54 किलोमीटर पर आवर। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा हरे पौधे सूर्य के प्रकाश और क्लोरोफिल की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड और पानी से अपना भोजन बनाते हैं, उन्हें डैश कहा जाता है। तो दोस्तों, आप बताएं कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। यस दोस्तों, आपका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, प्रकाश संश्लेषण यानी फोटोसिंथेसिस। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, अंगुलियों को फेर कर कौन सी लिपि पढ़ी जाती है? तो दोस्तों, आपका ऑप्शन ब्रेल लिपि हो जाएगा। दोस्तों, एक्स्ट्रा फैक्ट में मैं आपको बता देती हूँ, ब्रेल लिपि में एक मोटे कागज़ पर उभरे हुए बिंदुओं की पंक्तियाँ बनाई जाती हैं। यह लिपि कितने बिंदुओं पर आधारित होती है? तो दोस्तों, आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, यह छह बिंदुओं पर आधारित होती है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगे तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। इस यूट्यूब चैनल पर आपको डेली पेपर के एनालिसिस मिलते रहते हैं, तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी कैक्टस के पौधे या मेहंदी की बाड़ के बीच अपना घोंसला बनाता है? तो दोस्तों, आपका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, डव। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, मिजोरम में प्रचलित झूम खेती के बारे में निम्नलिखित कथनों का अध्ययन कीजिए। एक फसल काटने के बाद कुछ वर्षों के लिए भूमि खाली रह जाती है। भूमि पर उगने वाले बांस या खरपतवार को काट कर जला दिया जाता है। बीज बोने से पहले भूमि की गहरी जुताई की जाती है। एक खेत में तीन या चार विभिन्न प्रकार की फसलें उगाई जाती हैं। रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों का भी आवश्यकता के अनुसार उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों, आपको बताना है कौन से कथन इसमें सही दिए गए हैं। तो दोस्तों, आप बताएं कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। यस दोस्तों, आपका ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। इसमें ए, बी और डी कथन सही हैं। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, मेंडल ने अपने प्रयोग के लिए मटर के पौधे के कितने जोड़े विपर्यासी लक्षणों का चयन किया? तो दोस्तों, आपका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, सेवन पेयर्स। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, छऊ नृत्य किस राज्य के आम लोगों का लोक नृत्य है? दोस्तों, ये क्वेश्चन मैंने मल्टीपल टाइम्स आपको बताया हुआ है कि आपका इसका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, छत्तीसगढ़। दोस्तों, ये वही क्वेश्चंस हैं जो मुझे मिले हैं कि आपके इस तरह शिफ्ट में क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, तो मैं उन्हीं का आपको प्रॉपर सॉल्यूशन प्रोवाइड कर रही हूँ। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, कांसा डैश का मिश्र धातु है। तो दोस्तों, आपका इसका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, तांबा और टिन। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, एनसीएफ 2005 कक्षा तीसरी से पाँचवीं तक ईवीएस को एक ऐसे विषय के रूप में देखता है जो निम्न संपत्तियों एवं विचार वस्तुओं को आपस में एकीकृत करता है। तो दोस्तों, बताएं कौन सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। दोस्तों, मैंने मल्टीपल टाइम्स ये पीवाईक्यू में कराया हुआ है और ये मल्टीपल शिफ्ट में पूछा भी गया है। तो दोस्तों, इसमें आपका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान एवं पर्यावरण शिक्षा। दोस्तों, आप पीवाईक्यू की प्रैक्टिस ज़रूर से ज़रूर कर लीजिएगा क्योंकि आपके वही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और मैंने मेरे यूट्यूब चैनल पर ऑलमोस्ट सभी शिफ्टों के पीवाईक्यू अपलोड कर दिए हैं। तो आप चैनल को विज़िट करें, प्लेलिस्ट चेक करें और सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस देख लीजिए। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, अलका चाहती थी कि उसके शिक्षार्थी लैंगिक पूर्वाग्रह और काम से संबंधित असमानता के प्रति संवेदनशील हों, उसे निम्नलिखित में से क्या करना चाहिए? तो दोस्तों, आप बताएं कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। यस दोस्तों, आपका ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। एक बच्चे की माँ जो ऑटो चलाती है या बच्चे के पिता जो एक रसोइया हैं को आमंत्रित करना चाहिए। तो दोस्तों, ये मुझे कुछ क्वेश्चंस मिले थे कि आपके इस तरह ईवीएस में क्वेश्चंस पूछे गए हैं, तो उनका मैंने आपको प्रॉपर सॉल्यूशन प्रोवाइड कर दिया है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। आपको इस यूट्यूब चैनल पर ऐसे ही वीडियोस मिलते रहेंगे, तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। Thank you for watching the videos. Hello दोस्तों, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, जो आपका एलेवेंथ जनवरी को Ctet 2022-23 का पेपर हुआ था, तो उसमें जो आपके हिंदी और इंग्लिश पेडागॉजी के क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो उनमें जो मुझे क्वेश्चंस मिले हैं उन, उनका हम आज प्रॉपर एनालिसिस करेंगे। तो दोस्तों, आपके इस तरह पेडागॉजी में क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं।
जो मुझे मिले हैं। तो दोस्तों, आपका पहला क्वेश्चन पूछा गया था, the main purpose of conducting a diagnostic test is for identifying. तो यस दोस्तों, आपका इसका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, the causes underlying academic difficulties. आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, which one of the following examples is best to describe the difference between language learning and language acquisition. तो दोस्तों बताएं आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। Neha is acquiring language by observing what she hears in native environment, while Isha is learning language with deliberate effort in a formal environment. Neha is acquiring language because of the innate capacity of her brain, while Isha is learning language by being actively involved in real communication. तो यस दोस्तों, आपका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, बोथ फर्स्ट एंड सेकंड। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, in Miss Lisa English class language accuracy is given importance, focusing on the skill of reading and writing and not on listening and speaking. She would give sufficient exercises where mother tongue was used to translate target language exercises. Which methodology was Miss Lisa using with her children? तो दोस्तों बताएं कौन सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। यस, आपका थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा, द ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, according to NCF 2005 learning of English aims. तो दोस्तों बताएं कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। यस, आपका सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा, to subsume the language that a child acquires naturally from his or her home and societal environment. दोस्तों ये वही क्वेश्चंस हैं जो आपके इलेवेंथ जैन की शिफ्ट में पूछे गए हैं और ये मुझे मिले हैं कि आपके इस तरह क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। आपको इस यूट्यूब चैनल पर डेली पेपर के एनालिसिस मिलते रहते हैं, तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।
आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, skimming and scanning are two sub skills of reading. Identify which sub skill is being applied for the two task given below. Teacher ask student to answer factual questions using the information in each chapter. Teacher ask student to summarize the plot of a novel by reading the main headings in each chapter. तो यस, आपका ऑप्शन इसमें दूसरा सही हो जाएगा। First is scanning, second is skimming. आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, natural order of learning a language is. तो यस, आप बताएं कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। आपका थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा, listening, speaking, reading and writing. आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, a listener while listening listen to the specific details, recognise cognates and word order patterns. What is the listening process known as? तो दोस्तों बताएं आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। यस, आपका फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा, बॉटम अप प्रोसेस। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, the idea of monitor hypothesis was given by. तो दोस्तों आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, क्रेशन। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, Noam Chomsky L A D is. तो दोस्तों बताएं कौन सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। यस, आपका फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा, लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, prediction as a sub skill is associated with. तो बताएं दोस्तों कौन सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। यस, आपका फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा, रीडिंग। तो दोस्तों ये मुझे कुछ इंग्लिश पेडागॉजी क्वेश्चंस मिले थे कि आपके इस तरह इंग्लिश पेडागॉजी में क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। तो दोस्तों आप इनकी प्रैक्टिस ज़रूर कर लीजिएगा। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपको इस यूट्यूब चैनल पर ऐसे ही डेली पेपर के एनालिसिस मिलते रहेंगे, तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और दोस्तों पी वाई क्यू की प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा, बिकॉज इस यूट्यूब चैनल पर मैंने ऑलमोस्ट सभी शिफ्टों के पी वाई क्यू के वीडियो अपलोड कर दिए हैं, तो आप वो वीडियोस ज़रूर देख लें बिफोर योर एग्ज़ाम। आपका अगला क्वेश्चन अब दोस्तों ये आपके हिंदी पेडागॉजी क्वेश्चन शुरू हो जाते हैं। तो दोस्तों आपका पहला क्वेश्चन पूछा गया था, विद्यार्थियों में समालोचनात्मक चिंतन योग्यता का विकास करने में मदद करते हैं। तो दोस्तों बताएं कौन सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। यस, आपका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, पहेलियाँ और वर्ग पहेलियाँ। दोस्तों ये वही क्वेश्चंस हैं जो मुझे मिले हैं कि आपके इस तरह हिंदी पेडागॉजी और इंग्लिश पेडागॉजी में क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा भाषा अधिगम का मौलिक कौशल नहीं है? तो दोस्तों बताएं कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। यस, आपका सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा, देखना भाषा अधिगम का मौलिक कौशल नहीं है। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, भाषा कौशल का प्रकार नहीं है। तो दोस्तों आपका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, अक्षरों को पहचान पाने की क्षमता। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, जीन पियाजे के सिद्धांत के अनुसार विद्यार्थियों को व्याकरणिक संरचनाओं को समझाने के लिए भाषा शिक्षक को क्या करना चाहिए? तो दोस्तों बताएं आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। यस, आपका पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, समृद्ध लिखित सामग्री प्रदान करें और विद्यार्थियों को विभिन्न संरचनाओं की खोज करने दें। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, अधिगम के विभिन्न सिद्धांत व्याख्या करते हैं। तो दोस्तों बताएं आपका कौन सा ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। यस, आपका फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा, अधिगम के उत्पन्न एवं व्यक्त होने की प्रक्रिया का। तो दोस्तों ये मुझे कुछ हिंदी पेडागॉजी और इंग्लिश पेडागॉजी क्वेश्चंस मिले थे जिनका मैंने आपको प्रॉपर सॉल्यूशन प्रोवाइड कर दिया है। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। आपको इस यूट्यूब चैनल पर ऐसे ही वीडियोस मिलते रहेंगे, तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you for watching the videos. Hello दोस्तों, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों जो आपका ट्वेल्थ जनवरी को Ctet 2022-23 का पेपर हुआ था, तो उसमें जो आपके EVS में प्रश्न पूछे गए थे, तो आज हम उनका प्रॉपर एनालिसिस करेंगे। तो दोस्तों ये वही क्वेश्चन है जो आपके पूछे गए थे। कुडुक भाषा में तोरंग का क्या अर्थ है? तो दोस्तों बताएं कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। यस, आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, वन। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा हरे पौधे सूर्य के प्रकाश और क्लोरोफिल की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड और पानी से अपना भोजन बनाते हैं, उन्हें डैश कहा जाता है। तो बताएं कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा।
यस, आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, प्रकाश संश्लेषण। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था, हाथियों के बारे में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। आपके कथन दिए गए थे, एक झुंड में 20 से 25 हथनियां और बच्चे होते हैं। हाथी 4 से 5 वर्ष की आयु तक ही इस झुंड में रहते हैं। एक बड़ा हाथी एक दिन में 100 किलोग्राम से अधिक पत्ते और झाड़ियां खा लेता है। किसी हथनियों के झुंड में सबसे बुजुर्ग हथनी ही सभी फैसले लेती है। तो दोस्तों आपको बताना है कौन सा कथन सही है। यस, आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सी और डी। दोस्तों मुझे ये पता लगा था कि आपका हाथी से एक प्रश्न पूछा गया था, तो दोस्तों आपके कथन दूसरे भी हो सकते हैं, लेकिन आपका क्वेश्चन आपका हाथी वाले से पूछा गया था। तो दोस्तों मैंने हाथी की बहुत सारी विशेषताएं आपको ऑलरेडी बता रखी है। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था, कक्षा पाँचवीं की पाठ्य पुस्तक पर छपे गोलकुंडा किले का मानचित्र एक सेंटीमीटर जमीन जमीन पर 110 मीटर की दूरी को दर्शाता है। इस मानचित्र में फतेह दरवाजे और बंजारा दरवाजे के बीच की दूरी 14.2 सेंटीमीटर है। जमीन पर इन दोनों दरवाजों के बीच कम से कम दूरी होगी। तो दोस्तों अब मैंने आपको मल्टीपल टाइम क्वेश्चन कराया हुआ है, तो आप बताएं क्या होगा इसका आंसर। यस, आपका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था, एक डॉक्टर ने एक मरीज को कुछ कुछ दवाएं दी और उसे गुड़, आंवला और अधिक हरी पत्तेदार सब्जियां खाने की सलाह दी। यह रोगी अवश्य पीड़ित होगा। तो दोस्तों बताएं किससे पीड़ित होगा। तो दोस्तों जब आपको ये सब खाने के लिए बोला जाता है तो ऑफ कोर्स आप एनीमिया से पीड़ित हो, तो आपका ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, एनीमिया। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था, दी गई भोजन की सूची से चावल से बने खाद्य पदार्थों की पहचान कीजिए। तो दोस्तों चपाती, पूरी, बिरयानी, पराठा, हलवा, खीर, केक, ब्रेड, इडली। तो दोस्तों बताएं कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। ये आपके ऑप्शन गिवन है। यस, आपका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, इडली, खीर, बिरयानी। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था, मलेरिया के परजीवी की खोज किसने की थी? तो दोस्तों बताएं कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों मैंने पीवाईक्यू में ये मल्टीपल टाइम क्वेश्चन कराया हुआ है, तो दोस्तों आप पीवाईक्यू की प्रैक्टिस ज़रूर से ज़रूर कर लीजिएगा, बिकॉज ये प्रश्न आपके पीवाईक्यू से पूछे जाते हैं। तो दोस्तों मैंने ऑलमोस्ट सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी मेरे यूट्यूब चैनल पर प्रोवाइड कर दिए हैं, तो आप इस यूट्यूब चैनल को विजिट करें और प्लेलिस्ट चेक करें। आपको सब्जेक्ट वाइज हर एक शिफ्ट के आपको पेपर मिल जाएंगे, तो आप ज़रूर विजिट करें चैनल को। तो यस, आपका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, डॉक्टर रोनाल्ड रॉस। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था, हमारे देश के निम्नलिखित में से किस हिस्से में लोग अपने आंगनों में टैपियोका और नारियल जैसे खाद्य पदार्थ उगाते हैं और उन्हें उनका उपयोग करके तैयार भोजन बहुत स्वादिष्ट लगता है? तो बताएं आपका कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यस, आपका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, केरल। दोस्तों ये सभी क्वेश्चन मैंने मल्टीपल टाइम्स कराए हुए हैं, तो आप पीवाईक्यू ज़रूर से ज़रूर देख लीजिए। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था जो कि आपका मैच दी फॉलोइंग करके था, जो कि मैंने आपको बताया है कि आपके इस तरह प्रश्न पूछे जाते हैं EVS पेपर में, जिसमें आपको प्लेसेस, वहाँ मकान कैसे होते हैं उनका मिलान पूछ लिया जाएगा, या पक्षी का नाम जैसे यहाँ दे दिया गया है और घोंसलों का विवरण पूछ लिया गया है कि कौन सा पक्षी कौन सा घोंसला बनाता है। तो दोस्तों ये सारा कंटेंट मैंने आपको ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिया है, तो आप यूट्यूब चैनल को विज़िट करें और वीडियोस देख लीजिए। तो दोस्तों बताएं कौन सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। यस, आपका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ए का फोर्थ, बी का फर्स्ट, सी का सेकंड, डी का थर्ड। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था, इनमें से कौन भारत की शास्त्रीय भाषा नहीं है? तो दोस्तों बताएं कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। तमिल, संस्कृत, कन्नड़, हिंदी, ये चार ऑप्शंस हैं। आप बताएं जल्दी कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। यस, आपका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, हिंदी भारत की शास्त्रीय भाषा नहीं है। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था, एक EVS शिक्षक ने एक गतिविधि का आयोजन किया जहां छात्रों की विभिन्न टीमों को स्कूलों में पड़े कचरे को इकट्ठा करना है, उसमें से कुछ उपयोगी बनाना है। साझा करने और साथ काम करने के ऐसे कार्यों के माध्यम से किस प्रकार के कौशल का मूल्यांकन किया जा सकता है? तो बताएं दोस्तों कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। यस, आपका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
सामाजिक कौशल। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था, ईवीएस की शिक्षा में शिक्षकों द्वारा अभिभावक अभिभावकों एवं समुदाय की भागीदारी को बढ़ावा देने का सबसे उपयुक्त उद्देश्य है। तो बताएं दोस्तों, आपका कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? यस, आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, शिक्षक को विद्यार्थियों की सामाजिक सांस्कृतिक पृष्ठभूमि को जानने का अवसर देना। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य प्राथमिक कक्षाओं में ईवीएस शिक्षण से संबंधित है? अवलोकन, मापन, पूर्वानुमान और वर्गीकरण जैसे कौशल विकसित करना, पर्यावरण का पता लगाने के अवसर प्रदान करना, बुनियादी वैज्ञानिक अवधारणाओं और सिद्धांतों को याद करना, भौतिक और सामाजिक परिवेश के प्रति संवेदनशीलता विकसित करना। तो बताएं कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा? यस, आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, यानी ए, बी तथा डी आपके करेक्ट हैं। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था, नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा ईवीएस सीखने के लिए राष्ट्रीय पाठचर्या की रूपरेखा 2005 की सिफारिशें हैं? सीखने के लिए स्कूल, घर और समुदाय के बीच सुनिश्चित सीमाएं होना, रट कर सीखने को हतोत्साहित करना, किताबी शिक्षा से प्रस्थान, स्कूल में बच्चों के जीवन को स्कूल के बाहर उनके जीवन से जोड़ा जाना चाहिए। तो दोस्तों बताएं कौन सा आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? यस, आपका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, बी, सी और डी। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था, एक ईवीएस की कक्षा को एक आनंदित कक्षा होना चाहिए। इस संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही होगा? दोस्तों आपके ये वही प्रश्न हैं जो आपके ट्वेल्थ जनवरी की शिफ्ट को पूछे गए हैं और मुझे मिले हैं कि आपके इस तरह क्वेश्चंस ईवीएस के पूछे गए थे। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। आपको इस यूट्यूब चैनल पर ऐसे ही डेली पेपर के एनालिसिस मिलते रहेंगे, तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो बताएं दोस्तों आपका कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? यस, आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, अवलोकन, अन्वेषण, प्रश्न पूछना एवं क्रियाकलाप करना। तो दोस्तों जो मुझे आपके ट्वेल्थ जनवरी को प्रश्न पूछे गए थे तो कुछ यही प्रश्न मिले थे। तो दोस्तों उनका मैंने आपको प्रॉपर सॉल्यूशन प्रोवाइड कर दिया है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। आपको इस यूट्यूब चैनल पर ऐसे ही वीडियोस मिलते रहेंगे। और दोस्तों पी वाई क्यू की प्रैक्टिस ज़रूर से ज़रूर कर लीजिएगा, बिकॉज क्वेश्चन आपके वही पूछे जा रहे हैं। तो दोस्तों मैंने सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस प्रोवाइड कर दिए हैं, तो आप चैनल को विजिट ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching the videos. Hello दोस्तों, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, जो आपका ट्वेल्थ जनवरी को Ctet 2022-23 का पेपर हुआ था, तो उसमें जो आपके cdp के क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो उनमें मुझे जो क्वेश्चंस मिले हैं कि आपके इस तरह कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं, तो उनका आज हम प्रॉपर एनालिसिस करेंगे। तो दोस्तों, आपका पहला प्रश्न पूछा गया था, शिक्षण और अधिगम की प्रक्रिया को प्रबल करने के लिए स्थित अधिगम उपागम डैश पर केंद्रित है। तो दोस्तों बताएं आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो दोस्तों आपका ऑप्शन बताएं कौन सा ठीक हो जाएगा। यस, आपका सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा, प्रभावी अधिगम के लिए वास्तविक या आभासी स्थितियों का निर्माण करने। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, शिक्षकों के अनुसार छात्रों को अपने शिक्षकों, माता-पिता और बड़ों के नैतिकता और आदर्शों का पालन करते हुए व्यवहार करना चाहिए। शिक्षक का यह व्यवहार कोहलबर्ग के नैतिक विकास सिद्धांत के किस स्तर पर है? तो दोस्तों बताएं कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। यस, आपका थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा, उत्तर पारंपरिक। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, एनईपी में राष्ट्रीय आकलन केंद्र परख का क्या उद्देश्य है? तो बताएं कौन सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। यस, आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, मानदंड, मानक और दिशा निर्देश निर्धारित करना। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। आपको इस यूट्यूब चैनल पर ऐसे ही डेली पेपर के एनालिसिस के वीडियोस मिलते रहते हैं, तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, विगोत्स्की के सामाजिक रचनावादी सिद्धांत के अनुसार छात्रों के आकलन के लिए निम्नलिखित में से कौन सी विधि उपयुक्त है? तो बताएं दोस्तों कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यस, आपका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सहयोगात्मक परियोजनाएं। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, बाह्य अभिप्रेरणा के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? तो दोस्तों बताएं कौन सा कथन सत्य है।
यस, आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बाह्य अभिप्रेरणा का कम प्रयोग किया जाना चाहिए क्योंकि यह छात्र की आंतरिक इच्छाओं को कमज़ोर करती है। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा यानी एनसीएफ 2005 अनुशंसा करती है कि एकीकृत ज्ञान और समझ के लिए विषय की सीमाओं को कठोर किया जाना चाहिए। पाठ्य पुस्तकों और अन्य सामग्री में स्थानीय ज्ञान और पारंपरिक कौशल शामिल होना चाहिए। स्कूल को एक प्रेरक वातावरण प्रदान करना चाहिए जो बच्चे के घर और सामुदायिक वातावरण के प्रति प्रतिक्रिया करता हो। तो बताएं कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। यस, आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, बी और सी सत्य हैं। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, हाल ही में किस मंत्रालय ने निपुण भारत कार्यक्रम बुनियादी साक्षरता एवं संख्या ज्ञान एफ एल एन पर राष्ट्रीय मिशन प्रारंभ किया? तो बताएं कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। यस, आपका सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, शिक्षा मंत्रालय। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, समीपस्थ विकास का क्षेत्र बच्चे की सीखने की क्षमता और होने वाली वास्तविक शिक्षा के बीच की दूरी है। इस अवधारणा में किस मनोवैज्ञानिक का विश्वास था? यस, आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, वैगोत्स्की। दोस्तों, ये आपके वही क्वेश्चंस हैं जो आपकी ट्वेल्थ जनवरी की शिफ्ट में पूछे गए हैं और मुझे मिले हैं कि आपके इसी तरह क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और आपको इस यूट्यूब चैनल पर ऐसे ही डेली पेपर के एनालिसिस मिलते रहेंगे, तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, एक कक्षा में यदि कोई शिक्षक जेंडर रूढ़िवादिता का प्रयोग करता है तो यह डैश। तो बताएं दोस्तों कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। यस, आपका सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। प्रयास छात्र के प्रदर्शन को नष्ट करने के लिए नेतृत्व कर सकता है। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था असर्शन एंड रीजन वाला। तो आपका अभिकथन दिया गया था, नैन्सी अपनी कला नोटबुक में अपने विचारों के अनुसार रंग भरती है। तर्क दिया गया था, सृजनात्मकता सृजनात्मक बुद्धि वह बुद्धि है जिसमें शिक्षार्थी अपने विचारों का प्रयोग अपने प्रदर्शन को दिखाने के लिए करते हैं। तो दोस्तों बताएं कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा।
यस, आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ए और आर दोनों सत्य हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था, विद्यालय की छह चरणों वाली स्वमूल्यांकन प्रक्रिया निम्न के साथ शुरू होती है। तो बताएं दोस्तों, आपका कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? यस, आपका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, केंद्रित और पूछताछ के लिए एक क्षेत्र की पहचान। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा कथन समावेशी शिक्षा का सर्वोत्तम वर्णन करता है? तो दोस्तों बताएं आपका कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? यस, आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। प्रत्येक छात्र को उनकी अक्षमता, जाति और पंथ के बावजूद पाठचर्या के साथ साथ पाठ्येतर गतिविधियों में समान अवसर प्रदान करना। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था अभिकथन और कारण वाला। तो आपका अभिकथन दिया गया था, एक प्रगतिशील कक्षा में एक शिक्षक को हमेशा कक्षा में बच्चों की व्यक्तिगत भिन्नताओं का ध्यान रखना चाहिए। कारण दिया गया था, प्रगतिशील शिक्षा का मुख्य लक्ष्य छात्रों को अधिगम का व्यवहारिक अनुभव अर्थात करके सीखना प्रदान करना है। दोस्तों ये आपका अधिगम है, यहाँ पे माँ ये आपका हट गया यहाँ पे, तो ये आपका अधिगम लिखा हुआ है। तो दोस्तों आप बताएं कौन सा इसका विकल्प सही होगा? यस, आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ए और आर दोनों सत्य हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था, वो विद्यार्थी जिन्हें डिसलेक्सिया है उनके सफल समावेशन हेतु निम्न में से किसे वर्जित करना चाहिए? तो दोस्तों बताएं कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा? यस, आपका सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा, मानकीकृत आकलन। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन शिक्षार्थियों को अपने स्वयं के अधिगम का मूल्यांकन करने और समझ की जांच करने में मदद करता है? तो दोस्तों आपका इसका ऑप्शन तीसरा करेक्ट हो जाएगा, अधिसंज्ञान। तो दोस्तों मुझे ये कुछ प्रश्न मिले थे कि आपके इस तरह ट्वेल्थ जनवरी को सीडीपी में क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आपको इस यूट्यूब चैनल पर ऐसे ही वीडियोस मिलते रहेंगे जो आपके पेपर हो रहे हैं उनके एनालिसिस के। तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you for watching the videos.
हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, जो आपका ट्वेल्थ जनवरी को Ctet 2022-23 का पेपर हुआ था, तो उसमें जो आपके इंग्लिश और हिंदी पेडागोजी में क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो उनमें मुझे जो क्वेश्चंस मिले हैं कि आपके कुछ इस तरह क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं या पूछे गए हैं, तो उनका ही आज हम प्रॉपर एनालिसिस करेंगे कि आपके किस तरह क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो यस, आपका फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था in learning a language mistakes, तो बताएं कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यस, आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, हेल्प्स इन लर्निंग। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था स्किमिंग इज, तो दोस्तों बताएं कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यस, आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, quickly running one's eyes over a text to get the gist of it. आपका अगला प्रश्न पूछा गया था Miss Nisha is teaching about the types of sentences to her class 7th students. Miss Nisha begins by explaining the grammar rules with regard to sentences and then goes on to give example of the types of sentences that we commonly hear. Which teaching maxim is Miss Nisha following? तो बताएं कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। यस, आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, फ्रॉम डिडक्टिव टू इंडक्टिव। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था स्किल्स ऑफ एक्सप्रेशन और प्रोडक्टिव स्किल्स इंक्लूड्स, तो बताएं कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। यस, आपका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, राइटिंग एंड स्पीकिंग। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था which of the following is a task for process approach to writing and which one is for product approach. तो दोस्तों बताएं आपका ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा। यस, आपका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, A is process approach task and B is product approach task. आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था cognitive academic language proficiency CALP refers to, तो बताएं कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यस, आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, complex and abstract ideas are conveyed through abstract language. आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था which of the following describe Krashen natural order hypothesis, तो यस, आपका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, parts of a languages are acquired in a predictable order. आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, in a lower primary book of language words are arranged like cat, mat, bat and pat, kit, hit, sit and fit. Which of the following groupings is used here to arrange the words? तो यस, आपका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, फोनेटिक ग्रुपिंग। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, A learner of class 8 begins to read short stories after his language teacher told him about a short story by Saadat Hasan Manto. What is this reading known as? Yes, बताएं कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यस, आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, एक्सटेंसिव रीडिंग। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 यानी NEP describes language education and language learning as. तो बताएं कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। यस, आपका सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, multilingualism and the power of language. तो दोस्तों, ये आपके कुछ इंग्लिश पेडागॉजी में क्वेश्चंस मिले थे जो मुझे मिले हैं कि आपके इस तरह प्रश्न आपके पूछे गए थे। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। इस यूट्यूब चैनल पर आपको ऐसे ही डेली पेपर के एनालिसिस के वीडियोस मिलते रहेंगे, तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। और दोस्तों, पीवाईक्यू की प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा क्योंकि आपके ये प्रश्न पीवाईक्यू से ही पूछे जाते हैं। तो दोस्तों, मैंने मेरे यूट्यूब चैनल पर ऑलमोस्ट सभी शिफ्टों के previous year question paper solve करा दिए हैं, तो आप चैनल को विजिट करें और सब्जेक्ट वाइज आप प्रैक्टिस ज़रूर कर लीजिए। आपके दोस्तों, अब ये हिंदी पेडागॉजी के क्वेश्चंस पूछे गए थे। निम्नलिखित में से कौन सा पठन का उपकौशल है? तो यस, आपका ऑप्शन सही हो जाएगा, अनुमान लगाना। दोस्तों, ये वही हिंदी पेडागॉजी के प्रश्न हैं जो मुझे मिले हैं कि आपके ट्वेल्थ जनवरी की शिफ्ट को पूछे गए हैं। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था, राष्ट्रीय पाठचर्या 2005 के अनुसार भाषा शिक्षण अधिगम का उद्देश्य है। तो बताएं कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
समझ के साथ पढ़ने की क्षमता विकसित करना, सहज अभिव्यक्ति विकसित करना, संवेदनशीलता विकसित करना। तो यस, आपका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में प्रतिभाशाली बच्चों के समावेशन के लिए है। तो बताएं कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यस, आपका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी, यानी छात्रों को पूरक संवर्धन, मार्गदर्शन और प्रोत्साहन देना, देश भर में विभिन्न विषयों में ओलंपियाड और प्रतियोगिताओं का आयोजन, ऑनलाइन संसाधनों तथा सहयोग के सीखने सिखाने की प्रक्रिया को समृद्ध करना। तो यस दोस्तों, आपका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था, वाइगोत्स्की के विचारों पर आधारित कक्षा में डैश पर सबसे अधिक बल दिया जाता है। तो बताएं कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यस, आपका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, परस्पर अंतः क्रिया। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था, हिंदी भाषा शिक्षक के रूप में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। तो बताएं दोस्तों कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। तो यस, आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, भाषा की शिक्षा शास्त्रीय समझ। तो दोस्तों ये कुछ मुझे हिंदी के और इंग्लिश के क्वेश्चंस मिले थे कि आपके इस तरह पेपर में पूछे गए हैं। तो दोस्तों मैंने आपको उनका प्रॉपर सॉल्यूशन प्रोवाइड कर दिया है। दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। आपको इस यूट्यूब चैनल पर ऐसे ही डेली पेपर के एनालिसिस के वीडियोस मिलते रहेंगे, तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। और thank you for watching the videos.